हेलो एवरीवन, आज है 22 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, जिसको हम BHEL के नाम से भी जानते हैं। आज इसने आग पकड़ी है, एक सौ ग्यारह रुपये के आसपास शेयर जा चुका है। बेहतरीन तेज़ी आज हमें यहाँ पर देखने को मिली है और पिछले दो दिनों से ये तेज़ी बरकरार है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो, अभी तीन दिन पहले ही जब शेयर सौ रुपये से भी नीचे था तब मैंने वीडियो बनाया था और कहा था कि हाँ मौके बन रहे हैं। इवन इससे पहले भी जब ये आपको लंबे समय तक पचास रुपये के नीचे मिल रहा था तब से ये मेरी बाइंग कैटेगरी में है और अब जिस रेंज में जा चुका है डेफिनेटली यहाँ से रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। तो बातचीत ज़रूर करेंगे कि आउटलुक क्या हो सकता है। देखिए वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक सौ ग्यारह रुपये का शेयर है, बड़ी रफ्तार देखने को मिली और देखो बिना रीज़न के कोई तेज़ी नहीं आती है। आज की जो तेज़ी है उसकी वजह भी है, पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो तेरह परसेंट की रफ्तार है। और देखो इससे पहले भी जब ये सौ रुपये के ऊपर जाने की कोशिश करी, गिरावट आई, अटेम्प्ट मारा, फिर गिरावट आई और अब एक ब्रेकआउट दिखाया। लेकिन डेफिनेटली यहाँ से भी थोड़े बहुत ऊपर जाने के बाद एक करेक्शन आपको देखने को मिलेगा और दोबारा हो सकता है कि ये नीचे की तरफ आए। यहाँ पर पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो एक सौ आठ परसेंट का जंप है, एक साल के सबसे हाईएस्ट प्राइस पर ज़रूर पहुँच चुका है। और देखो इससे पहले भी जब बड़ी रफ्तार पकड़ी थी करेक्शन आया था और इस बार की तेज़ी अभी काफ़ी अच्छी है। और देखो अभी पता है क्या चल रहा है, मिड कैप और स्मॉल कैप की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भैया वैल्यू अनलॉक होती नजर आ रही है, वहाँ पर कंपनियाँ कमाल कर रही है। लेकिन हाँ अभी जिस प्राइस पर, जिस वैल्यूएशन के ऊपर BHEL का शेयर ट्रेड कर रहा है वो सस्ता तो नहीं है। और आज जो तेज़ी आई उसकी वजह ये है कि चार हज़ार करोड़ रुपए का इनको ऑर्डर मिला है। और देखो यार ये खबर जो है ना वो एक्चुअली में दो दिन पुरानी है, लेकिन तेज़ी आज आई, ठीक है, तेज़ी आज आई, वरना ये जो खबर है ना ये दो दिन पहले ही कवर हो चुकी है, लेकिन आज की तेज़ी की वजह इस खबर को बताया जा रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो चार हज़ार करोड़ रुपए का इनको ऑर्डर मिला है वो अदानी पावर की एक सब्सिडरी कंपनी है महान एनर्जी लिमिटेड, उनकी तरफ से इनको ये ऑर्डर मिला है और जिसके चलते तेज़ी आई है। अब देखिए as per the order BHEL will be engage in supply of equipment like boiler, turbine, generators and supervision. तो यहाँ पर ये महान एनर्जी की अगर हम बात करें जो कि मध्य प्रदेश में है और ये अदानी पावर की एक सब्सिडरी कंपनी है, उसकी तरफ से इनको इतना बड़ा ऑर्डर मिला। और देखो आज की तेज़ी हर जगह आपको यही देखने को मिला कि दस परसेंट की तेज़ी आई क्योंकि चार हज़ार करोड़ का ऑर्डर मिला। ये ऑर्डर दो दिन पहले का मिल चुका है, खबर दो दिन पहले की है, लेकिन तेज़ी आज आई, लोगों ने आज छापना शुरू किया। हालांकि दो, दो, दो दिन पहले भी ये खबर छपी ज़रूर थी। यहाँ पर BHEL के आज वॉल्यूम देखो जो दस करोड़ से भी ज़्यादा के हैं, बहुत बड़ी क्वांटिटी में अभी ये शेयर ट्रेड हो रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर बात करी जाए इस कंपनी को लेकर तो according to money control user seventy nine percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, ट्वेंटी वन परसेंट लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ। इनके अगर हम बात करें डिविडेंड की तो देखो फिर से पे करना शुरू कर दिया है। 40 पैसे का पे किया था पिछले साल, इस साल भी 40 पैसे का ही पे किया है। बीच में दो साल नहीं पे किया था 2020 और 2021 में इन्होंने। और जहां तक बात करें इनके नंबर्स की, तो यार देखो लास्ट क्वार्टर के नंबर ख़राब थे, ठीक है। इनका रेवेन्यू 5000 करोड़ का था, जबकि इससे पहले के क्वार्टर में 8226 करोड़ का था। इससे पहले भी 5200 5300 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे। जहां तक प्रॉफिट की हम बात करें तो भैया लॉस रिपोर्ट किया इस बार 360 करोड़ का लॉस हुआ है इन्हें, बड़ा लॉस है ये। और जहां तक बात करें वैल्यूएशन की, तो भैया पी रेशियो इसका 109 जा चुका है और सेक्टर पी 43 का है। तो अभी ये जो तेज़ी आ रही है ना, ये सिर्फ और सिर्फ एक मोमेंटम कह सकते हो यहाँ पर। देखो मैं मानता हूँ कंपनी बहुत शानदार है, अगर आने वाले दौर में कंपनी के रेवेन्यू प्रॉफिट में तेज़ी आती है तो चीज़ें बेहतर होगी। और देखो कंपनी जो है वो एक नहीं कई सेक्टर में काम करती है। कंपनी रेलवे सेक्टर में भी काम करती है, कंपनी पावर सेक्टर में भी काम करती है, कंपनी ट्रांसमिशन सेक्टर में भी काम करती है, कंपनी भैया हर जगह है ये, ठीक है। और कई बड़ी कंपनियों से इनको ऑर्डर भी मिलते रहे हैं, ये एक बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर 24% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। और देखो वैल्यूएशन के हिसाब से ये सस्ता नहीं है, मेरे हिसाब से वैल्यूएशन के हिसाब से ये सस्ता नहीं है। अगर हम शेयर होल्डिंग की बात करें तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर्स है कौन है, गवर्नमेंट है, ये सरकारी कंपनी है। 63.17% की होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर के पास है, 4.64% है म्यूचुअल फंड के पास, 11.72% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 7.76% है एफआईएल्स के पास, रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है होल्डिंग 12.71%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 9.96% की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल ये जो कंपनी है BHEL, ये ख़राब कंपनी नहीं है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। देखो मैन्युफैक्चर सेक्टर जो है वो डेफिनेटली आने वाले दौर में ट्रेंड में रहने वाला है और गवर्नमेंट जो है वो इस सेक्टर को और ज़्यादा पुश करेगी, क्योंकि यहाँ से रोज़गार भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पर निकल कर आते हैं और गवर्नमेंट ने जो सब्सिडी वगैरह जो है वो प्रोवाइड करवाती है इन मैन्युफैक्चर सेक्टर्स को, ताकि ये और चीज़ों को प्रोड्यूस करे और जो चाइना के ऊपर मैन्युफैक्चर को लेकर डिपेंडेंसी है उसको कहीं ना कहीं कम करा जा सके। तो देखो यहाँ पर मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि BHEL जो तेज़ी आई है डेफिनेटली शानदार तेज़ी है और ये डिज़र्व करता है इस तेज़ी को, लेकिन मुझे लगता है कि बीच में एक करेक्शन यहाँ पर बन सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये उस कैटेगरी में जा चुका है जहाँ से ये आप इसको सस्ता तो नहीं कह सकते, यहाँ से आप इसको थोड़ा सा महंगा ज़रूर कह सकते हो, लेकिन हाँ यहाँ से जो, जो अभी मोमेंटम बना है हो सकता है कि तेज़ी बरकरार रहे। और जब तक मैं ये, मैं यही कहूँगा कि 100 रुपये के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर बने रहना चाहिए, जब तक वो ब्रीच नहीं होता है, ये जो तेज़ी है, ये जो रफ्तार है, आप उसको कैरी कर सकते हो।
ठीक है, सौ रुपये के स्टॉप लॉस के साथ। और अगर वो लेवल एक बार तोड़ेगा तो शायद डिक्लाइन आपको देखने को मिले, लेकिन जब तक वो इंटैक्ट है मेरे हिसाब से बना रहा जा सकता है यहाँ पर। और कंपनी अच्छी है, ख़राब नहीं है, महंगी ज़रूर हो चुकी है। यहाँ से अगर थोड़ा सा और ऊपर की तरफ जाएगा तो हो सकता है कि एक प्रॉफिट टेकिंग के मौके भी आपको बनते हुए नज़र आ जाए। तो बाकी मर्जी आपकी है। गवर्नमेंट देखो पुश तो कर रहा है इस सेक्टर को, तो नज़र भी होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि BHEL के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो कि भैया भेलपुरी से भी ज़्यादा महंगा शेयर बन चुका है, क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.